Dear students, today we will study about concept mapping. आज हम संप्रत्यय मानचित्र के विषय में चर्चा करेंगे। कंसेप्ट मैप एक विजुअल ऑर्गेनाइजेशन होता है, इसे रिप्रेजेंटेशन ऑफ नॉलेज भी कहते हैं। It shows complete concepts and ideas and the relationship among them. इसके द्वारा कंसेप्ट और आइडियाज़ को दर्शाया जाता है और उनके मध्य संबंध को भी दर्शाया जाता है। दर्शाने के लिए सर्कल का oval shape, triangle, rhombus, rectangle, square इनका सहारा लिया जाता है और उनके बीच में एरोस लगाए जाते हैं। ये चार्ट की graphic organisation, table, Venn diagram की शेप ले सकते हैं और इस टेक्निक को जोसेफ डी नोविक के द्वारा प्रतिपादित किया गया था कॉर्नेल यूनिवर्सिटी में। Now how to construct a concept map. Concept map को तैयार करने के लिए सबसे पहले हमने एक टॉपिक या फिर एक पैसेज जो है वो साइंस की टेक्स्ट बुक से सिलेक्ट करना है। फिर उस पैसेज या उस टॉपिक के मेन जितने भी कंसेप्ट्स हैं उनको अंडरलाइन करना है। अंडरलाइन करने के बाद उनकी हमने एक लिस्ट बनानी है और उसमें जो जनरल हमारा टॉपिक है उसको हमने सबसे ऊपर रखना है और जो स्पेसिफिक है उसको हमने सबसे नीचे रखना है और इसको फिर हम बाकी क्लास के साथ डिस्कस कर सकते हैं। इसका अभिप्राय, इससे अभिप्राय हुआ कि एक कंसेप्ट मैप जो है ये एक आइडिया के साथ स्टार्ट होता है और उसके बाद उसकी ब्रांचेस जो हैं वो या वो ब्रांचेस की फॉर्म में कन्वर्ट होता है और उसमें हम ये दर्शाते हैं कि किस तरह से एक जो हमारा मेन आइडिया है वो स्पेसिफिक टॉपिक्स में डिवाइड हो सकता है। Types of concept mapping. There are four main types of concept mapping: spider mapping, hierarchy mapping, flow chart mapping and system mapping. जैसा कि आप यहाँ स्लाइड में देख रहे हैं, स्पाइडर मैपिंग वो मैपिंग है जिसमें जो मेन हमारा कंसेप्ट है वो सेंटर में होता है और उसके बाद उससे ब्रांचेस जो हैं वो हर एक डायरेक्शन में निकलती हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर हमने करना है इम्पोर्टेंस ऑफ ट्रीज़, के पेड़ों का क्या महत्व है, तो इम्पोर्टेंस ऑफ ट्रीज़ हम सेंटर में लिखेंगे और उसकी जो इम्पोर्टेंस है, जैसे it gives oxygen, it is used for shelter, it is used for medicinal purposes, तो वो सारी इम्पोर्टेंस जो है वो वन बाय वन जो है वो सर्कल फॉर्म में आउटर उसमें आ जाएगी रिंग में। Second is hierarchical mapping. Hierarchical mapping में हमारा मेन कंसेप्ट जो है वो टॉप में रहता है, ये एक तरह का हमारा जनरल कंसेप्ट है और उसके बाद उसकी ब्रांचेस जो हैं वो निकलती हैं। जैसे आप इस चित्र में देख रहे हैं कि हमारा जो मेन कंसेप्ट है वो तीन में डिवाइड हो रहा है और जो तीन है वो फर्दर आगे दो में डिवाइड हो रहे हैं। अगर मैं आपको ये एक उदाहरण के द्वारा समझाऊं तो जैसे हमारा मेन टॉपिक है प्लांट्स। प्लांट्स जो है ये दो पार्ट में हमने डिवाइड किया, vegetative part and reproductive part. फिर जो वेजिटेटिव पार्ट है ये फर्दर हमारा डिवाइड होगा रूट, स्टेम एंड लीफ, और जो रिप्रोडक्टिव पार्ट है वो हमारा डिवाइड होगा फ्लावर, फ्रूट एंड सीड।
तो इस तरह से जो प्लांट्स है वो हमारा एक जनरल टॉपिक बन जाता है। Root, stem, leaf, flower, fruit, seed जो हैं ये हमारे स्पेसिफिक हो जाते हैं। अगर हम चाहें तो हम इनको आगे फर्दर फिर से डिवाइड कर सकते हैं। Third is flow chart mapping. Flow chart mapping में, कंसेप्ट मैप में हम लीनियर मैपिंग लेते हैं, जिसमें डाउनवर्ड डायरेक्शन में या राइट डायरेक्शन में कंसेप्ट जो है वो आगे से आगे मूव करता है। फॉर एग्जांपल, जैसे हमने करना है हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम, तो डाइजेस्टिव सिस्टम जो है ये स्टार्ट होता है माउथ से, then oesophagus, stomach, small intestine, large intestine and then rectum and anus. तो अगर हमने इस कंसेप्ट को करना है तो इस कंसेप्ट को करने के लिए हमें फ्लो चार्ट मैपिंग करनी होगी या हम वो कर सकते हैं। लास्ट है हमारा सिस्टम मैपिंग। सिस्टम मैपिंग जो है it is similar to flow chart mapping, बस इसमें डिफरेंस ये होता है कि इसमें एक इनपुट होता है और एक आउटपुट होता है। अब यही हमने डाइजेस्टिव सिस्टम या फिर हमने रेस्पिरेटरी सिस्टम का करना है तो उसमें ऑक्सीजन जो है वो हमारे जैसे नोज़ से हम इनहेल करते हैं और फिर वो हमारी लंग्स तक पहुंचती है, वहाँ से वो प्योरीफाई होके फिर कार्बन डाइऑक्साइड की फॉर्म में वो वापस आ, हमारे नोज़ से बाहर आ जाती है। तो एक इनपुट चैनल है, एक आउटपुट है, तो उस तरह से हम सिस्टम मैपिंग कर सकते हैं। Use of concept maps. Concept maps को हम कहाँ यूज़ कर सकते हैं? कंसेप्ट मैप को हम प्री क्लास असेसमेंट के लिए यूज़ कर सकते हैं। जैसे हमने क्लास अभी स्टार्ट करनी है तो उससे पहले अगर हमने बच्चों को असेस करना है तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, हम कंसेप्ट मैप ले सकते हैं। Second is small group activity. ये है जब हमने एक टॉपिक कंप्लीट करवा दिया है, उसके बाद हमने बच्चों को काम देना है तो वो हम एक स्मॉल ग्रुप एक्टिविटी की फॉर्म में ग्रुप्स बनाकर बच्चों को दे सकते हैं। होल क्लास एक्टिविटी, इसमें अध्यापक क्या कर सकता है, एक कंसेप्ट जो उसने टॉपिक पढ़ाना है उसका Concept Mapping करके वो उसी के द्वारा बच्चों को समझा सकता है। Fill in the blanks, fill in the blanks में कंसेप्ट मैप जो है वो पूरा बनाया जाता है, उसके बाद उसके कुछ एक पोर्शंस को बीच में से स्किप कर दिया जाता है, फिर स्टूडेंट्स को कहा जाता है कि वो इनको फिल करें, तो फिल इन the blank की फॉर्म में भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं। Now the benefits or advantages of concept mapping. Concept mapping helps visual learners to grasp the material. वैसे तो Concept Mapping हर प्रकार के जो लर्नर्स हैं उनको हेल्प करती है, पर कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको विजुअल देख के ज़्यादा अच्छे से समझ आता है, तो उनके लिए Concept Mapping जो है वो बहुत बेनिफिशियल साबित होती है। It help students to see relationship between ideas and concept. ये छात्रों को जो हमारे आइडियाज़ और कंसेप्ट हैं, जो हमारे विचार और संप्रत्यय हैं, उनके मध्य जो संबंध है उनको समझने में सहायक है। It helps in memory recall. जैसे बच्चों ने एग्ज़ाम्स के लिए तैयारी करनी है तो उस वक्त अगर बच्चों ने हर टॉपिक में या जिन मैक्सिमम टॉपिक में अगर Concept Mapping कर रखी है तो उनके लिए उसे रिकॉल करना जो है वो बहुत ईजी हो जाता है। It helps to clarify and structure ideas. इससे जो हमारे आइडियाज़ हैं या कंसेप्ट्स हैं वो बहुत ईजीली क्लियर भी हो जाते हैं और उनका एक स्ट्रक्चर फॉर्म जो है वो भी बन जाती है। It encourage students to think creatively. अगर हम छात्रों को बोलते हैं कि वो टॉपिक्स पे Concept Mapping करें तो उनकी क्रिएटिविटी जो है वो एनहांस होगी। It helps in self evaluation. Concept map के द्वारा छात्र जो हैं वो अपने आप को इवेलुएट भी कर सकते हैं। It helps students to generate new ideas. इससे बच्चों के माइंड में न्यू न्यू आइडियाज़ जो हैं वो भी जनरेट हो जाते हैं। It help students to integrate new concepts and old concepts. जब बच्चे Concept Mapping करते हैं तो उन्हें जो कंसेप्ट्स के बीच में रिलेशनशिप है या किस तरह से एक कंसेप्ट जो है वो दूसरे कंसेप्ट से जुड़ा हुआ है उसका भी बच्चों को आइडिया लग जाता है। जैसे कुछ चैप्टर्स होते हैं हमारे जो आपस में इंटरलिंक्ड होते हैं, तो जब हम Concept Mapping करेंगे तो वो टॉपिक जो है वो हमारा फिर से रिपीट होगा, तो वहाँ पे बच्चा जो है अपने कंसेप्ट्स को ओल्ड और न्यू को इंटीग्रेट कर सकता है। It helps students in answering what is it, what it, what is it like, what are some examples. बच्चा जो है वो बहुत सारे क्वेश्चंस जो है वो, अ, Concept Mapping के बेसिस पे रेज भी कर सकता है, उसके माइंड में भी आ सकता है और उनके आंसर्स ढूंढ सकता है। It helps in note making. ये छात्रों को नोट्स बनाने में भी सहायक है। Last is it helps in language development. ये बच्चों के भाषा के विकास में सहायक है। So students, today we have studied about Concept Mapping. Thank you. Stay safe, stay home.